हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं झटपट बनने वाली इडली, जो बिना सांभर के खाएंगे और काफ़ी टेस्टी लगने वाली है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी ले ली है बारीक और एक कटोरी ही दही ले ली है। इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये इडली आप कभी भी किसी भी टाइम झटपट बना सकते हैं और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि इसका टेस्ट ही एकदम अलग होता है और बिना सांभर के हम इसे आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने दही को सूजी में मिला लिया है। यहाँ पर हम डालेंगे पानी। मैंने उसी कटोरी से एक कटोरी भरकर पानी ले लिया है। हम थोड़ा थोड़ा डालकर पानी को इसमें मिक्स करेंगे। दोस्तों, मैं घर पर हमेशा यही इडली बनाती हूँ क्योंकि मुझे भी और मेरे बच्चों को भी यही इडली पसंद है। हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमारा बैटर बिल्कुल तैयार हो गया है। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। हमें बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी रखनी है और इसे 10-15 मिनट के लिए रख देना है। दोस्तों, यहाँ पर मैं कढ़ाई रख लेती हूँ। इसमें मैंने पानी चढ़ा लिया है। जब तक हमारा पानी गर्म होगा करते हैं हम आगे की तैयारी। ये देखिए, हमारा जो बैटर था वो काफ़ी अच्छा हो गया है, स्मूथ एकदम। इसमें हम डालेंगे सब्जियाँ। यहाँ पर मैंने दो प्याज काट लिए थे, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। दो मैं टमाटर इसमें डाल रही हूँ और हरा धनिया और हरी मिर्च भी मैं इसमें मिक्स कर लूँगी। आप चाहें तो और भी सब्ज़ी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बस यही सब्ज़ी ऐड करती हूँ। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक स्वाद अनुसार होना चाहिए। यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डालूंगी मैं, जिससे इसका कलर येलो आए। और यहाँ पर डाल देती हूँ मैं धनिया पाउडर, गरम मसाला। इन्हें सबको हमें मिक्स कर देना है। इससे इतनी टेस्टी बनेगी काफ़ी ज़्यादा। दोस्तों, इसमें मैं डालने वाली हूँ एक इनो का पाउच, क्योंकि अगर हमें तुरंत के तुरंत इडली बनानी है तो उसमें हमें इनो का इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम लंबे समय तक इसे रख सकें और इसमें जो बैक्टीरियाज हैं वो पनप सकें। तो यहाँ पर हमने थोड़ा पानी डालकर इनो को मिक्स कर दिया है। मैंने ये छोटी प्लेट ली है, इसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। इसी में मैं बैटर डालकर कढ़ाई में रखूँगी, क्योंकि मेरे पास इडली मोल्ड नहीं है तो मैं इसी तरीके से इडली बनाती हूँ। यहाँ पर हमारा पानी भी गर्म हो चुका है। इस पर मैं रख देती हूँ जाली। आप चाहें तो स्टैंड भी रख सकते हैं, लेकिन मेरे पास जाली है और जाली में काफ़ी सारी कटोरियाँ आ जाती हैं आसानी से, तो मैं रख देती हूँ एक दूसरे के ऊपर भी। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा ज़्यादा भर गया है, क्योंकि मेरे पास बैटर ज़्यादा हो गया था और ये थोड़ा प्रॉब्लम करेगा फूलने में। लेकिन नहीं, ये काफ़ी अच्छे से फूला है। ये देखिए, मैं टूथपिक से टेस्ट कर लेती हूँ इसे कि ये हुआ या नहीं। अगर आपकी क्लीन निकले तो आपका जो इडली है बनकर तैयार हो जाती है। यहाँ पर ये देखिए, हमारी इडली बनकर तैयार हो गई है और मैंने निकाल भी लिया है उसे। और ये काफ़ी एकदम मतलब बबल्स वाली, जो अंदर बबल्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा ऐसी बनी है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। इसे हम गार्निश कर देते हैं हरे धनिए से। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।